हे गाईज वोकम बाग ममाज और आप लोग हमेशा पुछना चाहते हैं कि मैं स्किन वाइटनिंग के लिए बच्चों के चहरे पे क्या यूज़ करना चाहिए अगर आपके बच्चे की तीन साल है चार साल है पांच यह आठारा साल तक का बच्चा है और संट एंज से उनकी स्किन काफी ज़दा काली हो गई है आप सोच रहे हैं कि हमारा बच्चा बड़ा गोरा चुट्टा था लेकिन अब सावला होता जा रहा है ना स्किन काफी काली पड़ती जा रही है क्या करें का इस एक तो रंग होता है हमें परमात्मा जो देता है हमें वह एक्सेप्ट जरूर करना चाहिए और दूसरा होता है कि जो हमें रंगत मिली है हम उसका ध्यान नहीं रख रहे हैं जिस वज़े से हमारा स्किन टोन ब्लैक होता जा रहा है तो हम उसको किस तरह से ठीक कर सकते हैं आज में आपको बताने जारहे हूं वो हमारे घरो में in our kitchen में available होती है तो इस remedy के स्नेमाल से आपके बच्चों की स्किन बहुत ब्राइट होती है ताइट होती है स्किन के उपर जितना भी टैन है वो जमा होता है वो खथम होता है स्किन चिप चिपा गई है या फिर पसीनते के वज़े से रेट दाने हो गई है स्किन बहुत इरिटेट्स ही रहती है तो इसका इस्तेमाल जरूर किये जएगा जो आपके लिए बहूत हैल्दी होगा आपके बच्चों के लिए बहुत हैल्दी होगा आपने दोनों को दूद में भिगोके रखना है, दूद में आपने 20 मिनट तब भिगोके रखेगा, उसके बाद बदाम की उपर छिलका होता है उसको निकाल दीजेगा, और दोनों का मिक्सी में चलाकर पेस्ट तायार कर लें, इस पेस्ट को बहुत स्मूद सा, बहुत ही दर तो अब इस पेस्ट में आपने सिर्फ एक से दो भूंदे नारिल का तेल डाल सकते हैं या ओली वोयल डाल सकते हैं, डाल कर मिक्स कर लीजेगा अच्छे से, मिक्स करने के बाद अपने हाथों मिले और बच्चों के चेहरे पर उपर की तरफ मसाज करनी है, दीरे दीरे करके 2-3 मिनट तक चेहरे की मसाज कीजेगा, स्किन बहुत क्लीन एन हाइडरिट हो जाएगी, उसके बाद फेस को वाश हीजेगा, स्किन बहतर होएगी पहले से, स्किन के ओपर जितना भी संटैन है, पलीशन के वज़े से स्किन काफी काली पढ़ गई है, तो वो भी अच्छी खासी साफ हो जाएगी, तो जरूर ट्राइ करके देखेगा, ममाज जैडास भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इस्तेमाल करें और मुझे अपना जो भी रिव्यू आता है, वो नीचे कमेंट बार में जरू लिखेगा, मिलूगी नए वीडियो में गाईस, बाई बाई, टेकिया, लव य'all.